गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करेंगे कक्षा 5 की मेधावी का पेपर नंबर 2। प्रश्न नंबर 1 है कि पेरियार अभयारण्य किस राज्य में होता है। पहले मैं आपको बता दूं अभयारण्य क्या होता है। अभयारण्य वो जगह होती है जहां पर जीव जंतु जो होते हैं वो स्वतंत्र रूप से घूम सकते हैं। हम मनुष्यों को बंद गाड़ियों में, जीप में या टैंकर्स में बैठकर इस जगह को ऑब्जर्व करने के लिए जाना होता है, यानी वो अपने प्राकृतिक आवास में होते हैं, ठीक है। और हमारे देश में बहुत सारे अभ्यारण्य हैं, 100 से भी ज़्यादा हैं। तो यहाँ पर बात हो रही है पेरियार अभ्यारण्य की। ये है केरल में और ये अपने हाथियों के लिए बहुत मशहूर है। और वैसे भी हाथी की बात आती है तो केरल एक राज्य है जहाँ पर हाथी की संख्या बहुतायत रूप से पाई जाती है। आते हैं प्रश्न नंबर 2, किसके द्वारा संदेश भेजने के लिए मोर्स कोड इस्तेमाल किया जाता है। देखो, मोर्स कोड जो था सैमुअल मोर्स ने बनाया था और ये टेलीग्राफिक के द्वारा अपना संदेश भेजने के लिए प्रयोग किया जाता है। तीसरा प्रश्न है कि यदि किसी त्रिभुज की सभी भुजाएं असमान हैं तो उसे क्या कहेंगे, समबाहु, समद्विबाहु या विषमबाहु। देखिए, यहाँ पर अगर हम भुजाओं की माप के हिसाब से करें तो हम त्रिभुज को 3 हिस्सों में बांट सकते हैं। एक वो त्रिभुज होता है बच्चों जिसकी सभी भुजाएं बराबर होती है, यानी सम बाहु, बाहु मतलब भुजाएं, यानी जिसकी सभी भुजाएं एक समान हो। जैसे अगर ये भी 3 सेंटीमीटर है, ये भी 3 सेंटीमीटर है और ये भी 3 सेंटीमीटर है, तब हम इसे कहेंगे समबाहु त्रिभुज। बट क्या हो कि अगर उसकी सिर्फ 2 ही भुजाएं बराबर हों, ये देखिए, ये मैंने बनाया है और ये मैंने इसको ज्वाइन कर दिया, अगर इसकी ये भुजा इसके बराबर है तो यहाँ त्रिभुज की 3 में से 2 भुजाएं बराबर हैं, तो इसे हम कहेंगे समद्विबाहु त्रिभुज। क्या कहेंगे? समद्विबाहु त्रिभुज, ठीक है। बट अगर उसकी सारी भुजाएं असमान हो फिर क्या कहेंगे? चलिए हम बनाते हैं, जैसे एक ऐसे बना दिया, एक ऐसे बना दिया और एक ऐसे बना दिया, ठीक है। तो सारी भुजाएं असमान हैं, तो ऐसे त्रिभुज को जिसमें सभी भुजाएं असमान होती उसे हम कहते हैं विषमबाहु त्रिभुज। तो प्रश्न 3 का उत्तर क्या होगा? विषमबाहु त्रिभुज। अगले प्रश्न पर आते हैं, शुद्ध करो। ये भी पेपर में अक्सर पूछा जाता है, आशीर्वाद। अब यहाँ पर आपने ये देखना है कि जब हम आशीर्वाद शब्द को बोलते हैं तो र किसके बाद बोला जाता है। हम बोल रहे हैं आशीर्वाद, यानी श के बाद आता है ना, आप बोल के देखो, श के बाद र की आवाज़ आती है। तो जिस अक्षर के बाद र की आवाज़ आती है तो र का जो ये मात्रक चिन्ह है ये कहाँ लगेगा? अगले वाले अक्षर पर लगता है। तो इस प्रकार से आशीर्वाद को सही करके लिखा जाता है। अगला शब्द है प्रलय। यहाँ प और र मिलकर प्र अक्षर बनाते हैं ठीक है, तो ये संयुक्त व्यंजन कहलाएगा। प्र से बन गया प्रलय, परले नहीं होता, प्रलय होता है। प्रलय मतलब अंत समय जब सब और पानी ही पानी हो। ठीक है, नेक्स्ट है प्रश्न नंबर पाँच, गोदक कहाँ प्रयोग होती थी? गोदक जो थी ये नौका में युद्ध पोतों में आगे की ओर एक कील से निकली होती थी और इस कील के द्वारा उसे वह एक हथियार के तौर पर पुराने ज़माने में लोग इस्तेमाल करते थे। तो ये इसका उत्तर होगा युद्ध पोत में। अगला प्रश्न है कि वर्ग का परिमाप क्या होता है? वर्ग आप बच्चों आपको पता है वर्ग एक ऐसी बंद आकृति है जिसमें चार भुजाएं होती हैं और इसकी सभी भुजाएं जो होती हैं वो समान होती हैं। और परिमाप क्या होता है? किसी भी आकृति के चारों ओर की दूरी के माप को हम परिमाप कहते हैं। क्योंकि वर्ग जो है उसमें चार भुजाएं होती हैं और उसकी सभी भुजाएं समान होती हैं, तो अगर हम चार गुना कोई भी एक भुजा ले लेंगे तो हमारा परिमाप निकल आएगा। तो इसमें उत्तर क्या होगा? चार गुणा भुजा। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला आता है हमारा आयत का परिमाप। अभी हमने वर्ग का परिमाप करा था, अब हम कर रहे हैं आयत का परिमाप। आयत क्या होती है? आयत भी एक ऐसी बंद आकृति होती है, क्लोज फिगर होती है, जिसमें आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं। ये आपको याद रखना है कि आयत जब मैं शब्द बोलूं तो आपके मन में किसका चित्रण होना चाहिए? एक ऐसी आकृति का चित्रण होना चाहिए बेटा जिसमें आमने सामने की भुजाएं जो होती हैं वो बराबर लेंथ की समान होती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो देखो यहाँ <clears throat> ये जो है ये हमारी लंबाई कहलाती है, ये हमारी चौड़ाई कहलाती है। तो लंबाई कितनी है हमारे पास? ये भी लंबाई है, ये भी लंबाई है, ठीक है। और चौड़ाई कितनी है? ये भी चौड़ाई है, ये भी चौड़ाई है। तो हम इसको फार्मूले के तौर पे कैसे लिखेंगे? दो गुणा लंबाई जमा चौड़ाई। क्यों करा हमने दो से? क्योंकि दो बार लंबाई है और दो बार ही चौड़ाई है। तो वर्ग का परिमाप होता है चार गुणा भुजा और आयत का परिमाप होता है दो गुणा लंबाई जमा चौड़ाई। ठीक है, याद रहेगा आपको। बढ़ते हैं आगे। विश्व की भूमिगत रेल सेवा सबसे पहले कहाँ शुरू हुई थी? ये शुरू हुई थी बच्चों लंदन में। प्रश्न नंबर नौ, भारत में पहली रेलगाड़ी अठारह सौ तिरपन में चलाई गई, क्या ये सही है या गलत? देखिए भारत में जो पहली रेलगाड़ी थी वो अंग्रेज़ों के समय पर आई थी, तो इससे आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ सत्तावन का जो पहला विद्रोह था ये सब आसपास है। और ये चलाई थी अंग्रेज शासनकाल में मुंबई से थाना, और इसमें चौदह डब्बे थे। और ये तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये अच्छी तरह से याद होना चाहिए कि भारत में जो पहली रेलगाड़ी थी अठारह सौ तिरपन में चलाई गई थी और ये सही है।
चलिए प्रश्न नंबर दस पे आते हैं, दुनिया की सबसे गहरी गुफा कहाँ है? दुनिया की जो सबसे गहरी गुफा है वो हमें मिली है फ्रांस में, तो ये आपने याद रखना है। प्रश्न नंबर ग्यारह, ग्लोब पर कौन सी रेखा इंग्लैंड के ग्रीनविच शहर से होकर गुजरती है? अगर आप ग्लोब को ध्यान से देखेंगे तो उसमें दो तरह की रेखाएं होती हैं। एक रेखा होती है जो कि लेटी हुई रेखा है, जिन्हें हम अक्षांश रेखाएं कहते हैं। एक रेखा होती है जो खड़ी हुई रेखाएं हैं, जिन्हें हम देशांतर रेखाएं कहते हैं। ठीक है, तो अब सवाल है कि इंग्लैंड के ग्रीनविच शहर से कौन सी रेखा गुजरती है? तो इंग्लैंड के जो ग्रीनविच शहर है उससे जो रेखा गुजरती है उसका नाम है ग्रीनविच <clears throat> ग्रीनविच रेखा, जो कि ज़ीरो डिग्री से होकर जाती है और इसका दूसरा नाम है प्रधान मध्याह्न रेखा। कुछ देशांतर की जो माप है वो है ज़ीरो डिग्री देशांतर। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं आगे। प्रश्न नंबर बारह है, कौन सी रेखा दक्षिणी गोलार्ध में साढ़े छियासठ डिग्री अक्षांश पर स्थित है? तो यहाँ पर आपने बात करनी है कि ये जैसे मैंने अभी बताया था कि अगर आप ग्लोब को ध्यान से देखेंगे तो साढ़े छियासठ डिग्री अक्षांश पर आप, आपको अंटार्कटिक रेखा दिखाई देगी। अगला सवाल, प्रश्न नंबर तेरह, कंगारू कहाँ का निवासी है? कंगारू ऑस्ट्रेलिया का निवासी है, ये बात सही है या गलत है? ये सही है। जैसे बाघ हमारे देश का राष्ट्रीय चिन्ह है, ऐसे कंगरू भी यानी कि कंगारू भी ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय चिन्ह माना जाता है। प्रश्न नंबर चौदह, फूलों से हमें क्या प्राप्त होती है? फूलों से हमें सुगंध प्राप्त होती है। प्रश्न नंबर पंद्रह, जीवन रक्षक घोल अतिसार होने पर पिलाया जाता है, ये बात सही है या गलत है? देखिए अतिसार क्या होता है? अतिसार दस्त लगना कहते हैं। दस्त लगने में क्या होता है, शरीर में ना केवल पानी की कमी हो जाती है अपितु शरीर के लिए आवश्यक लवणों की भी कमी हो जाती है, क्योंकि जब दस्त लगते हैं तो शरीर के जितने भी ज़रूरी मिनरल्स हैं जैसे कि सोडियम है, पोटेशियम है, सब बाहर निकल जाते हैं, तो शरीर में कमज़ोरी, थकावट महसूस होती है। तो उसको दूर करने के लिए जीवन रक्षक घोल बनाया जाता है। और इसे आप कैसे बनाते हैं? एक गिलास में उबाल कर ठंडा किया हुआ पानी लेते हैं, चुटकी भर नमक डालते हैं और चम्मच भर के थोड़ा सा शह शक्कर या शहद डालते हैं और इस प्रकार से आपका जीवन रक्षक घोल बन जाता है। तो ये अतिसार होने पर पिलाया जाता है, ये बिल्कुल सही है और इसको इंग्लिश में कहते हैं ओ आर एन एस। प्रश्न नंबर सिक्सटीन है, बीज में अंकुरण होने पर सबसे पहले क्या निकलता है? कई बच्चे यहाँ पर पत्तियाँ लिख देते हैं, जबकि बीज में अंकुरण होने पर सबसे पहले जड़ निकलती है जो कि सफ़ेद रंग की होती है। आपने अक्सर बीज को अंकुरित होते हुए देखा होगा, नीचे की ओर से उसकी जड़ निकलती है और पत्ती उसके अंदर ही होती है, बीज पत्र के अंदर। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न नंबर सत्रह, दूध को किससे मापा जाता है? इस सवाल को आंसर बताने से पहले मैं तुम्हें दो शब्द के बारे में ज़रूर ध्यान आकर्षित करना चाहूँगी बच्चों। दो शब्द हम अक्सर इस्तेमाल करते हैं, माप और नाप। क्या तुम्हें उसका अंतर पता है?
मापना इस्तेमाल हम करते हैं बहने वाली चीज़ों के लिए। दूध है, पेट्रोल है या पानी वाली कोई भी चीज़ है, उसको मापा जाता है। नापना इस्तेमाल करते हैं जब हम लंबाई का इस्तेमाल करते हैं, चौड़ाई का इस्तेमाल करते हैं, ऊंचाई का इस्तेमाल करते हैं या गहराई का इस्तेमाल करते हैं। तो लंबाई नापी जाती है, चौड़ाई नापी जाती है, ऊंचाई नापी जाती है, नापना या गहराई नापी जाती है। और मापने के लिए हम क्या करते हैं, धारिता मापते हैं, उसमें कितना पानी आता है, कैपेसिटी नापते हैं, ठीक है, और वज़न मापते हैं। नापा नहीं जाता वज़न, मापा जाता है। तो ये आपने ध्यान रखना है। अब है प्रश्न हमारा, दूध को किसमें मापा जाता है? तो देखो, दूध बहने वाली चीज़ है, इसको लीटर में नापा जाएगा। जो भारी वज़न की चीज़ें होंगी जिसमें मांस होता है, वज़न होता है, उस उसको हम किलोग्राम में नापते हैं, ठीक है। और मीटर में नापी जाती है लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई और गहराई। चलिए प्रश्न नंबर अठारह, कौन सा ऐसा रोग है जिसमें शरीर का कोई एक अंग बेकार हो जाता है? अंग बेकार हो जाता है वो हो जाता है बेटा पोलियो। पोलियो जो होता है हमारी रीढ़ की हड्डी को प्रभावित करता है। रीढ़ की हड्डी को प्रभावित करने के कारण उसमें जो नीचे पैर का हिस्सा है वो चल नहीं पाता। कई बार हाथ में पोलियो हो जाता है, पैर में पोलियो हो जाता है, तो इससे पूरा शरीर का अंग बिल्कुल बेकार हो जाता है, उसकी मसल्स बिल्कुल डेड हो जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है पीलिया। पीलिया जो है वो लिवर इन्फेक्शन से होने वाला रोग है और काली खांसी कहते हैं जिसे हम डिप्थीरिया कहते हैं। और ये जो बीमारी होती है ये फेफड़ों की बीमारी है। चलिए बढ़ते हैं आगे। प्रश्न नंबर उन्नीस है, सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? देखो, जब भी ऐसे कोई प्रश्न आए तो सबसे पहले हमने डिजिट्स गिनने हैं, किसके डिजिट सबसे ज़्यादा होंगे वो संख्या भी बड़ी होगी। ये चार अंकों की संख्या है, ये चार अंकों की है, ये चार अंकों की है और ये पाँच अंकों की है। जब हम गिनती में क्रमशः आगे बढ़ते हैं तो जितने अंक जुड़ते जाते हैं उतनी संख्या बड़ी होती जाती है। यही सीखा है ना हमने, जैसे एक है, दो है, तीन है, चार है, दस है, सौ है। अब दस और सौ की तुलना करूँ तो सौ बड़ा लगता है, क्यों? क्योंकि इसमें तीन अंकों की संख्या है, दस दो अंकों की संख्या है, ठीक है। तो यहाँ सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? दस हज़ार। प्रश्न नंबर बीस है, ऊँट के कुबड़ में भोजन चर्बी के रूप में जमा रहता है, ये बात सही है या गलत है? ये बात सही है। अगला प्रश्न है, मेंढक कहाँ अंडे देता है? मेंढक अंडे देता है पानी के अंदर। प्रश्न नंबर बाईस, भोजन का स्वाद पता लगाने के लिए कौन सी ज्ञानेंद्रिय काम आती है? काम आती है जीभ। हमारी जो जीभ होती है, अगर आप अपने हाथों को साबुन से धोएं, अच्छी तरह से पोंछ लें, और ये एक्टिविटी अभी करेंगे आप। शीशे के आगे खड़े हो जाइए, शीशे के आगे अपनी जीभ को खोल के देखेंगे रोशनी में, तो आपको जीभ जो है वो खुरदरी दिखाई देगी, कुछ ऐसे दिखाई देगी। देखना ध्यान से, आपको बिल्कुल साफ नजर आएगा, ऐसा लगेगा कुछ छोटे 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 पहाड़ हैं। बेटा ये हमारे पैपिले होते हैं। पैपिले मतलब भोजन का स्वाद जो पता करने के लिए बहुत सारे इसमें टेस्ट रिसेप्टर्स होते हैं जो मीठा, नमकीन, खट्टा और कड़वे का स्वाद बताते हैं। जानते हो हमारी जीभ तो चलो ठीक है, शेर की जीभ कैसी होती है? जो शेर होता है उसकी जो जीभ होती है, अगर मैं जीभ बनाऊं तो उस पर बड़े कांटे होते हैं ऐसे, ठीक है, और क्यों होते हैं कांटे? क्योंकि शेर जो है वो मांसाहारी जानवर है, तो जब वो किसी जानवर को मारता है तो दांतों से वो चीर तो लेता है, बट हड्डियों पे लगा हुआ मांस कैसे खाएगा, तो इसके लिए वो जीभ का इस्तेमाल करता है। और आपने शेर को चाटते हुए भी देखा होगा, उसकी जीभ पर बड़े बड़े कांटे होते हैं जो हड्डियों में से मांस को चीर के बाहर निकाल देते हैं। शेर की जो जीभ होती है वो ऊपर से बहुत बहुत खुरदुरी, अगर इवन हम हाथ लगाएं तो हमारे हाथ की पूरी पूरा का पूरा स्किन मांस शेर के हाथ के ऊपर चिपक जाएगा, जैसे मानो गोंद हो। यही तो मांसाहारी जानवरों की जीभ काम करती है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है कि दूरी नापने के लिए, देखो यहाँ पर दूरी नापना आ गया। यही मैंने बताया था ना, जब हम लंबाई का, चौड़ाई का, ऊंचाई का, दूरी का, गहराई का नापते हैं तो हम नापना शब्द इस्तेमाल करते हैं। तो दूरी को नापने के लिए किसका प्रयोग करेंगे हम? इंची टेप का प्रयोग करेंगे। चलिए आखिरी प्रश्न पर आते हैं। एक गांव में आधी जनसंख्या पुरुषों की है, ठीक, और एक बटा तीन पुरुष अनपढ़ हैं, तो बताइए गांव के कितनी जनसंख्या का भाग पुरुष अनपढ़ों का है? कहने को आपको बहुत मुश्किल लग रहा होगा, अरे ये क्या सवाल आ गया, बट अभी मैं तुम्हें चित्र से बताती हूँ इसे कैसे करना है। इसको पाई चार्ट की सहायता से करना है। ये गांव है आपका, इस पूरे गोले को आप गांव कहेंगे। आधा ये हमारी हो गई, गांव में आधे जो है वो पुरुष हो गए, तो ये आधे हो गए स्त्री और ये हो गए बच्चे। ठीक है, हमने बात करनी है पुरुषों की। अब ये हमारे गांव में आधी जनसंख्या, आधी को कैसे दिखाते हैं बच्चों? एक बटा दो से। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। ये रोटी है पूरी और रोटी का आधा कर दिया तो हर हिस्सा क्या कहलाएगा? एक बटा दो, यानी दो में से एक हिस्सा। अब इसमें से एक बटा तीन पुरुष अनपढ़ है, पूरे गांव में अनपढ़ नहीं है, इसमें से पुरुष कितने हैं? ये ये हिस्सा, यानी कि एक बटा दो हिस्सा, और उसका भी एक बटा तीन। तो उसका एक बटा तीन कैसे निकालेंगे? इसको उसके एक बटा तीन से गुणा कर देंगे। जी हाँ, क्या करेंगे? गुणा। अब गुणा का नियम होता है, जब हम फ्रैक्शन वाले या भिन्न वाले गुणा करते हैं तो ऊपर का हिस्सा ऊपर से गुणा होता है, नीचे का हिस्सा नीचे से। ऊपर के हिस्से को कहते हैं अंश, नीचे के कैसे हाँ हर। एक गुणा एक, एक, तीन दूनी छः। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। अब यही हमारा उत्तर है। उसने पूछा है बताइए गांव के कितनी जनसंख्या का भाग पुरुष अनपढ़ों का है, तो यानी एक बटा दो का भी अगर हम एक बटा तीन भाग निकालें तो निकलता है छः में से एक हिस्सा। ठीक है, तो छः में से एक हिस्सा जो है वो है अनपढ़ पुरुषों का। होप सो आपको आज का प्रश्न अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। अपडेट लेते रहिए और इनको कॉपी में लिखकर अभ्यास करें, ठीक है, ताकि आपको प्रश्न अच्छी तरह से समझ आ सके। ठीक है, और सब्सक्राइब करना ना भूलें।